नमस्कार दोस्तों, चलिए अब हम पढ़ने वाले हैं WordPress के बारे में। WordPress है क्या? WordPress एक प्रकार का वेबसाइट और ब्लॉगिंग सिस्टम है जिसके थ्रू आप आसानी से अपनी वेबसाइट और ब्लॉग को मैनेज कर सकते हैं। तो इसके बारे में बेसिक चीज़ें बताऊंगा। बेसिक चीज़ों के साथ साथ में इसको इंस्टॉल करने के लिए रिक्वायरमेंट और Download कैसे करते हैं और Download करने के बाद उसका जो एडमिनिस्ट्रेटर पार्ट है बैक एंड, उसमें काम कैसे करते हैं, ये सारी चीज़ हम सीखेंगे एक एक करके। तो चलिए बने रहिए मेरे साथ में। हम पहले जानते हैं WordPress होता क्या है विस्तार से। सबसे पहली बात करें WordPress की, तो WordPress एक प्रकार का ओपन सोर्स, ओपन सोर्स का मतलब होता है आप जो है अपनी इच्छा अनुसार, मतलब एक तो Download कर सकते हैं फ्री में, और दूसरा ओपन सोर्स मतलब आप जो कोडिंग है वो अपने अनुसार मैनेज कर सकते हो। ठीक है, कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम है। कंटेंट मैनेजमेंट मतलब आप खुद ही अपनी वेबसाइट आपने बनाए हो या बनवाए हो तो खुद ही अपने कंटेंट को डेली वाइज पे या दिन भर में आप कभी भी Login करके अपनी पोस्ट को ऐड कर सकते हो, पोस्ट को एडिट कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, पेज बना सकते हो, पेज हटा सकते हो, कैटेगरी है या एडमिन जो रोल हो रहते हैं यूज़र के, वो सारी चीज़ आप यहाँ से मैनेज कर सकते हो। ठीक है, कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम का मतलब होता है सीएमएस, जिसके थ्रू आप सारी चीज़ें अपने अनुसार मॉडिफाई, ऐड या जो भी करना है वो सारी चीज़ें कर सकते हैं। यूज़र को डायनेमिक वेबसाइट और ब्लॉग बनाने की अनुमति कौन प्रदान करता है? WordPress प्रदान करता है। इसके अलावा WordPress वेब पर सबसे लोकप्रिय ब्लॉगिंग सिस्टम है। ठीक है, सबसे अधिक लोकप्रिय है। इसके अलावा बैक एंड की बात करें, एक होता है फ्रंट एंड और एक होता है बैक एंड। फ्रंट एंड मतलब जो यूज़र को दिखता है, बैक एंड मतलब जो एडमिनिस्ट्रेटर पार्ट होता है जिसमें वो एडिटिंग कर सकता है, जो यूज़र को दिखाना है। सीएमएस और कंपोनेंट से वेबसाइट को जो है अपडेटिंग, कस्टमाइज और मैनेज करने की अनुमति देता है। मतलब वेबसाइट को आप अपडेट भी कर सकते हो, उसमें कस्टमाइजेशन करना, लोगो ऐड करना, प्रोफाइल चेंज करना, बहुत सारी चीज़ें आप चेंज कर सकते हैं और मैनेज भी कर सकते हैं। ये सारी परमिशन कौन देता है? WordPress देता है। ठीक है, तो आपको बेसिक रूप से समझ में आ गया होगा कि WordPress है क्या। WordPress एक प्रकार का open source content management system है जो यूज़र को अपनी वेबसाइट को मैनेज करने, अपडेट करने या फिर कस्टमाइज़ करने की सारी फैसिलिटी प्रदान करता है। तो WordPress आपको क्लियर हुआ। ठीक है, चलिए आगे जानते हैं और अब सीएमएस के बारे में जान लेते हैं। सीएमएस होता क्या? सीएमएस मतलब होता है content management system. Content management system एक प्रकार का सॉफ्टवेयर है। इसका मतलब होता है जैसे आप एमएस वर्ड में काम करते हैं ना, जैसे कोई डॉक्यूमेंट आपने टाइप करे उसमें आप फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, सारी चीज़ें आप मैनेज कर सकते हो, टेबल ला सकते हो, पिक्चर ला सकते हो, शेप ला सकते हो, उसमें फॉर्मेटिंग कर सकते हो, टेक्स्ट के साथ पिक्चर को एडजस्ट कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें यानी कि और अधिक चीज़ें होती है जैसे फ़ोटो है, म्यूज़िक है, डॉक्यूमेंट, इन सभी चीज़ों को क्या करता है ये स्टोर तो करता है, साथ में मैनेज करना, एडिट करना, पब्लिश करना, ये सारी फैसिलिटी प्रदान करता है सीएमएस। ठीक है, वेबसाइट के अंतर्गत इसकी जो शुरुआत है 27 मई 2003 को मैट मुलेनवेग और माइक लिटिल के द्वारा ये जो है WordPress को जारी किया गया था और अक्टूबर 2009 में WordPress को ओपन सोर्स घोषित किया गया ताकि यूज़र जो है अपनी इच्छा अनुसार अपनी मर्जी से सारी चीज़ों को मैनेज कर सके। ठीक है, कुछ विशेषताएं होती है WordPress की, आप लाभ भी बोल सकते हैं, हालांकि लाभ हम आगे पढ़ेंगे, एडवांटेजेस। तो यूज़र मैनेजमेंट, यूज़र मैनेजमेंट का मतलब एक से अधिक यूज़र यहाँ पे हम डाल सकते हैं, उसके रोल को मैनेज कर सकते हैं। रोल मतलब होता है कौन सा यूज़र सब्सक्राइबर होगा, कौन सा यूज़र व्यूअर होगा, कौन सा यूज़र एडिटर होगा, कौन सा यूज़र एडमिनिस्ट्रेटर होगा। ये सारी फैसिलिटी किसके अंतर्गत होती है, यूज़र मैनेजमेंट। और ये फैसिलिटी कौन प्रदान करता है, WordPress. फिर होता है मीडिया मैनेजमेंट। मीडिया का मतलब होता है, सिंपल सी बात है, टेक्स्ट को, ग्राफिक्स को, साउंड को, वीडियो को, ये सारी चीज़ों को आप अपलोड कर सकते हो। अपलोड करके आप अपने अनुसार मैनेज कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, सारे काम कर सकते हो WordPress के अंतर्गत। थीम मैनेज कर सकते हैं, आपका जो वेबसाइट का लुक है वो कैसा दिखेगा, उस थीम को आप सेट कर सकते हो, चाहे तो आप थीम को अपनी इच्छा अनुसार कस्टमाइज़ कर सकते हो, ये सारे काम आप कर सकते हैं इसमें। एक्सटेंड विथ प्लगइन्स, मतलब WordPress में आपको कोई भी काम करने के लिए आपको ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं होती। प्लगइन्स अवेलेबल होते हैं, प्लगइन्स आप Download कर सकते हो, Download करके इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। उन प्लगइन्स को कस्टमाइज़ भी कर सकते हो। ये सारी चीज़ें आप जो है अपने वेबसाइट को एक्सटेंड करने का काम करेगी, ठीक है। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, इसमें इतनी सारी फैसिलिटी होने के बाद भी सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन SEO, इसकी फैसिलिटी भी अवेलेबल होती है ताकि आप आपकी वेबसाइट को एक रैंकिंग प्रदान की जा सके। किसके माध्यम से? सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के माध्यम से। मल्टीलिंगुअल होता है। मल्टीलिंगुअल मतलब किसी पर्टिकुलर व्यक्ति को इंग्लिश समझ में नहीं आ रही तो इसमें ट्रांसलेट करने की फैसिलिटी है, किसी को हिंदी समझ में नहीं आ रही तो इसमें ट्रांसलेट करने की फैसिलिटी है, यानी कि एक से अधिक भाषाओं में काम करता है। इंपोर्टर्स, इंपोर्टर्स का मतलब लाना, यानी कि कोई अदर पोस्ट आपने बनाए हो एक दिन पहले, दो दिन पहले, उस पोस्ट से आप कोई चीज़ लाना चाहते हैं आज की पोस्ट में, तो इंपोर्ट करने की फैसिलिटी भी कहाँ पे है, WordPress के अंतर्गत है। तो वो बेसिक रूप से आपको विशेषताएं तो समझ में आ गई होगी, कुछ फ़ायदे भी देख लेते हैं, फिर हम इंस्टॉल, इंस्टॉल कैसे करते हैं वो देखेंगे। चलिए फ़ायदे की बात करें तो ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म है जो कि बिल्कुल फ्री अवेलेबल है। दूसरी चीज़ इसमें CSS फाइल होती है जो कि अपनी इच्छा अनुसार मॉडिफाई की जा सकती है। नेक्स्ट जो होती है, बहुत सारे प्लगइन्स होते हैं, टेम्पलेट होती है, तो इनको हम अपनी ज़रूरत के अनुसार Download कर सकते हैं और कस्टमाइज़ कर सकते हैं। Next, what you see is what you get पर आधारित है। मैंने आपको पहले भी बताया था, HTML editor पढ़ा रहा था तब, कि जो what you see is what you get जो होता है हमारा, हमको जो दिखता है, मतलब जो हम चाहते हैं वही हमको दिख जाता है, या जो दिखता है वो हमको प्राप्त हो जाता है। इस प्रकार की चीज़ें, जैसे हमने एक्सप्रेशन वेब पढ़ा है, अब हम पढ़ रहे हैं WordPress, तो ये सारी चीज़ें उसी पर आधारित है। अगर कोई मीडिया है, टेक्स्ट है, ग्राफिक्स है, वीडियो है, ऑडियो है, इन सभी को हम अपलोड आसानी से कर सकते हैं और फास्ट कर सकते हैं। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन टूल्स इसमें अवेलेबल होता है, कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपने अनुसार और यूज़र को डिफरेंट रोल प्रदान कर सकते हैं। तो बेसिक कुछ फ़ायदे हैं, फीचर्स है, इसके बारे में हमने बेसिक चीज़ जाने, आपको WordPress क्लियर हो गया होगा बेसिक रूप से इतना। अब हम आगे चलते हैं कहाँ पे इंस्टॉल करने के लिए बेसिक सिस्टम रिक्वायरमेंट क्या होना चाहिए। तो सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट क्या होगी, जैसे database my S Q L five plus zero यानी कि फाइव से ऊपर चाहिए।
वर्जन फाइव से ऊपर चाहिए माई एस क्यू एल। वेब सर्वर ज़रूरत पड़ती है। वेब सर्वर क्यों ज़रूरत पड़ती है? क्योंकि आप जो है सीधे सर्वर पर काम करते हो। मतलब आप अगर अपनी वेबसाइट की बात करें तो कहाँ पर रहती है? सर्वर पर। तो आपके कंप्यूटर में भी सर्वर होना चाहिए। एक तो वेब सर्वर होना चाहिए विंडोज़ के लिए, लाइनक्स अगर चला रहा है तो लैम्प सर्वर होना चाहिए। यदि मल्टी प्लेटफॉर्म कोई भी चलाना, जैम्प हो जाता है यहाँ पर और मैम पे हो जाता है मैकिनटोश के लिए। एप्पल के जो प्रोडक्ट है उनमें ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसके लिए। ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा? क्रॉस क्रॉस प्लेटफॉर्म कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम पे चल जाएगा। ब्राउज़र जो है इंटरनेट एक्सप्लोरर, हालांकि अभी बंद हो गया, तो माइक्रोसॉफ्ट एज आप ले सकते हैं इसके अपग्रेडेड वर्जन। फायरफॉक्स हो सकता है, गूगल क्रोम हो सकता है, सफारी, ओपेरा ओपेरा। तो ज़्यादातर जो है गूगल क्रोम, फायरफॉक्स या फिर हम माइक्रोसॉफ्ट एज का उपयोग करेंगे। इसके बाद पीएचपी जो है पीएचपी 5.2 से अपग्रेडेड होना चाहिए, इसके बाद का वर्जन होना चाहिए। ये मिनिमम हो गया, मिनिमम के अलावा आप लेटेस्ट कोई भी ले सकते हैं। तो बेसिक सिस्टम रिक्वायरमेंट होना चाहिए, तब आप जो है अपने कंप्यूटर में WordPress इंस्टॉल कर सकते हो। तो इंस्टॉल कर तो कर सकते हो, मैं Download करना कैसे है वो बता देता हूँ। तो चलिए सबसे पहले Download करने के लिए आपको कोई ब्राउज़र ओपन करना होगा। तो यहाँ पे गूगल क्रोम हमने ओपन करे और गूगल क्रोम में हम यहाँ पे सीधे गूगल के वेब पेज में, मतलब होम पेज में चले जाते हैं और यहाँ टाइप करते हैं WordPress. सिर्फ WordPress टाइप करना है आपको, WordPress डैश टाइप करोगे तो चलिए यहाँ पे हम चाहे तो Download भी लिख सकते हैं, WordPress Download. इस प्रकार से आप लिखोगे तो देखिए यहाँ पे free download easy to use, किसको? WordPress को। या फिर नीचे एक और साइट दी हुई है WordPress डॉट ओ आर जी। अगर इस साइट में भी आप जाते हो तो इस साइट में जाने के बाद देखिए आपको डायरेक्टली Download वाले सेक्शन में आपको गेट WordPress में जाना है और नीचे आप देखोगे तो Download WordPress six point one point one, तो इसको Download करना है। Download करने के लिए लगभग तेईस चौबीस एम बी का है और इंस्टॉल की गाइड आपको देखना है, ठीक है। तो ये तो हो गया मतलब हमारे सिस्टम में इंस्टॉल करने की। पर मैं आपको यहाँ पे सीधे ऑनलाइन ब्राउज़र में कैसे इसमें काम करते हैं, बैकएंड में कैसे Login करते हैं, सारी चीज़ें यहाँ आपको बताऊंगा। जैसे आपके पास पर्टिकुलर वेबसाइट होना चाहिए तभी आप इसमें काम कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, देखिए इस प्रकार से WordPress जो है उसका बैकएंड आ गया, यानी कि अपनी वेबसाइट का बैकएंड आ गया। इसमें आप यूज़र नेम डालोगे और यहाँ पे आप पासवर्ड डालोगे तो आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे Login हो जाएगा। तो इस प्रकार आप जो है WordPress को Login कर सकते हो। तो इंस्टॉल Download कैसे करना वो तो आप Download करके इंस्टॉल कर लिए, और इंस्टॉल कर लेने के बाद आप जो है अपनी सारी चीज़ें, लोकल होस्ट है, ठीक है, मतलब एक प्रकार से आप server, login ID, password, user name, सारी चीज़ें आप उसमें एंटर करोगे। इसके अलावा मैं आपको ऑनलाइन यहाँ पे सिखाता हूँ, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम जो है आईडी और पासवर्ड को एंटर करेंगे। देखिए हमने आईडी और पासवर्ड को एंटर करके Login कर दिया और Login करने के बाद हमारे सामने देखिए ये Dashboard यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे बंद कर देता हूँ, Login अटेम्प्ट दिख रहा है। अब देखिए कुछ बेसिक चीज़ें जान लीजिए WordPress के बारे में। तो देखिए ऊपर जो है जिस आ, की वेबसाइट उसका नाम दिख रहा है, नीचे देखिए आप Dashboard है, Dashboard के नीचे होम है। होम में आप जाओगे तो होम पेज से रिलेटेड मतलब Dashboard का होम पेज खुलेगा, ठीक है। इसके अलावा अपडेट आया, जैसे मान लो समय समय पर WordPress के अपडेट आते रहते हैं, बहुत सारी चीज़ें अपडेट आती है, तो ये अपडेट का ऑप्शन दे रहा है यहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा पोस्ट का ऑप्शन दे रहा है। पोस्ट मतलब जो डेली वाइज पे आप जो है पोस्ट करते हो, जिसमें मतलब आप चाहते हो कि कोई जैसे न्यूज़ है, न्यूज़पेपर वाले हैं, तो जैसे डेली न्यूज़ आई कुछ भी, तो यहाँ पे पोस्ट में जाके आप ऐड न्यू कर सकते हैं। कैटेगरी आप डिफाइन कर सकते हैं, जैसे स्पोर्ट्स की है, या फिर आप जान सकते हो कि भाई ये कैसी है, डिस्ट्रिक्ट न्यूज़ है या लोकल न्यूज़ है, या फिर आप जान सकते हैं स्टेट न्यूज़ है। तो इस प्रकार आप कैटेगरी यहाँ बना सकते हो, टैग भी बना सकते हो, ठीक है। इसके अलावा मीडिया की अगर बात करें तो मीडिया मतलब आप जो वीडियो है, फोटो है, इनको आप अपनी वेबसाइट में ऐड कर सकते हो कंप्यूटर से और वहाँ पोस्ट भी कर सकते हो। नेक्स्ट आप अपने पर्टिकुलर पेज बना सकते हो। जैसे पेज की अगर बात करूँ मैं तो पेज जो होते हैं ना कि अबाउट अस, कॉन्टैक्ट अस, इस प्रकार के पेज आप बना सकते हो इससे, और ऑल पेजेस को मैनेज भी कर सकते हो। Comment आप देख सकते हैं, नोटिसेस, ठीक है, नोटिस आप मैनेज कर सकते हैं, जैसे सीक्वेंस में नहीं चलती कि लेटेस्ट न्यूज़ वगैरह, उस प्रकार की नोटिस आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। आप अपनी वेबसाइट का अपीयरेंस चेंज कर सकते हो। जैसे अगर मैं कस्टमाइज़ पे जाऊँ, जैसे मान लो थीम पे, तो थीम पे मैं क्लिक करूँ तो आपको बेसिक बेसिक सारी चीज़ें मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए आपको थीम दिख रही है, आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं इस थीम को, ठीक है। क्या कर सकते हो, कस्टमाइज़, या फिर न्यू ऐड करना तो आपको यहाँ ऑप्शन दिया है ऐड न्यू थीम, ठीक। इसके अलावा आप जो है थीम के बाद चलें तो कस्टमाइज़ ऑप्शन पे जाओगे, मतलब किसके अंतर्गत, अपीयरेंस के अंतर्गत कस्टमाइज़ में जाओगे, और कस्टमाइज़ में जाने के बाद आपको देखिए यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मिल रही है। जैसे मान लो हेडर से रिलेटेड ऑप्शन आप यहाँ चेंज कर सकते हो, ठीक है, टेम्पलेट ऑप्शन चेंज कर सकते हो। हेडर ऑप्शन में आप जाओगे, देखो हेडर की मीडिया है, नोटिस सेक्शन है, टॉप हेडर है, ऑफिस डिटेल है, साइट आइडेंटिटी है, मेन नेविगेशन, जो जितनी भी चीज़ें दिख रही है ना ये, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से चेंज कर सकते हो हेडर ऑप्शन से। दूसरा हेडर ऑप्शन के बाद टेम्पलेट ऑप्शन में जाओगे तो देखिए होम पेज की सेटिंग सेट कर सकते हो, पोस्ट ऑप्शन सेट कर सकते हो, पेज ऑप्शन, ये देखिए सारी चीज़ें यहाँ पे आपको नज़र आ रही है। उसके अलावा देखिए एडिशनल सेक्शन है, फुटर सेक्शन आप चेंज कर सकते हैं यहाँ पे, कलर सेक्शन है, थीम ऑप्शन है, मीनू है, मीनू चेंज कर सकते हैं। देखिए फुटर में मीनू है, मेन मीनू है और टॉप मीनू, इनको भी आप सेट कर सकते हैं यहाँ से। साथ ही बजट आप मैनेज कर सकते हो। बजट मतलब समझ रहे हैं ना, फुटर में क्या बजट रखना है, बजट मतलब एक प्रकार से पर्टिकुलर आप चाहते हो कि देखिए ये देखिए फुटर में देखिए इस प्रकार से आप रख सकते हो, ठीक है। अगर फुटर टू रखना है तो ये देखिए बजट मतलब नीचे छोटे-छोटे आइकॉन टाइप जो है कुछ अपनी इन्फॉर्मेशन को रख सकते हो, और सारी चीज़ें मैनेज करने के बाद यहाँ से पब्लिश भी कर सकते हो, ठीक। इसके अलावा हम वापस चलते हैं कहाँ पे, कस्टमाइज़ से बाहर चलते हैं। कस्टमाइज़ के बाद देखिए यहाँ बजट का सेपरेट ऑप्शन दिया है। तो देखिए बजट हमने जैसे क्लिक करे और यहाँ पे नेक्स्ट नेक्स्ट गाइड करके दे रहा है, गाइड मतलब हमको गाइड करता है। तो देखिए लेफ्ट साइड बार फुटर, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। लेफ्ट साइड बार में देखिए यहाँ पे ये देखिए कैटेगरी ऐड है यहाँ, है ना।
उसके बाद देखिए हेडर सेक्शन में आप देखोगे हेडर में कुछ भी ऐड नहीं है, आप चाहे तो ऐड कर सकते हो, ठीक है। अपनी वेबसाइट में आप अपनी इच्छा अनुसार मैनेज कर सकते हो, ठीक। इसके अलावा आप मीनू ऐड कर सकते हो। मीनू मतलब जैसे होम पेज है, अबाउट अस है, कॉन्टैक्ट अस है, इस प्रकार की चीज़ें आप मैनेज कर सकते हो। जैसे देखिए यहाँ आप मीनू की अगर बात करें तो जैसे जो पेज बनाते हैं ना आप, मान लो आपने कोई पेज बनाया, नया पेज, तो उसको किसी मीनू के अंतर्गत रखना है, तो देखिए यहाँ अबाउट के अंतर्गत क्या क्या रखा मैंने, देखिए अबाउट के अंतर्गत ये सब आइटम रखे हैं, फिर अकेडमी के अंतर्गत फिर सब आइटम, फिर देखिए एडमिशन के अंतर्गत सब आइटम। तो इनको आप डायरेक्टली ऐसे उठाकर इधर उधर मैनेज कर सकते हो, ठीक है। इसके नीचे दूसरा आइटम रखना है तो इसके नीचे ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से भी आप मैनेज कर सकते हो। और जब कंप्लीट हो जाए मैनेजमेंट तो आपको सेव करना है, ठीक है। तो ये देखिए सारी चीज़ें आप जो है अगर चाहे तो ऐड मीनू देखिए यहाँ पे आप जो है व्यू ऑल करोगे सारी चीज़ें दिखेगी। इसके अलावा देखिए पोस्ट, पोस्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। पेज तो ये हो गए, ठीक। इसके अलावा पेज को आप मैनेज कर लिए, पोस्ट अभी कोई भी पोस्ट नहीं है। कस्टम लिंक आप मैनेज कर सकते हैं, कैटेगरी अगर है तो कैटेगरी को आप मैनेज कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक। ये सारी चीज़ें करने के बाद आप सेव कर सकते हैं। सेव करने के लिए सेव बटन पर क्लिक करेंगे, नीचे आप देख सकते हैं। और उसके बाद देखिए यहाँ पे हेडर सेक्शन को आप मैनेज कर सकते हैं। इसको मैं लीव कर देता हूँ, हमने अभी कोई भी चेंजेस नहीं किए तो हम लीव कर देते हैं, ठीक है। चलिए कस्टमाइजेशन जो है लोडिंग हो रहा है, ये जो होता है थोड़ा सा टाइम लेता है, ठीक है। चलिए इसको मैं वापस कर देता हूँ, इसको वापस कर देते हैं। और यहाँ हम चलते हैं मेन पेज पे। मेन पेज मतलब जो हमारा बजट वाला पेज था, मतलब Dashboard था, Dashboard में हम चल लेते हैं। चलिए Dashboard में हम आ चुके हैं और यहाँ देखिए आपको बहुत सारे ऑप्शन और दिख रहे हैं। हेडर है, बैकग्राउंड आप चेंज कर सकते हैं, प्लगइन्स इंस्टॉल कर सकते हैं। प्लगइन्स का मतलब नीचे आप प्लगइन्स में जाओ सीधे, ये नीचे प्लगइन्स ऑप्शन दे रहा। प्लगइन्स मतलब होता है जैसे आपको कॉन्टैक्ट अस पेज बनाना, तो आपको कोडिंग करने की ज़रूरत नहीं, सीधे आप क्या करो यहाँ से ऐड न्यू करके या सर्च करके क्या कर सकते हो, इंस्टॉल कर सकते हो। इंस्टॉल करके उसको अप्लाई कर सकते हो। तो ये डायरेक्टली आपको फैसिलिटी मिलती है। जैसे आप देखिए यहाँ टाइप करोगे, ऐड न्यू करते हैं, ठीक है। ऐड न्यू करोगे तो यहाँ पे आपको, चलिए ये पेज तो दिख नहीं रहा है, नॉट फाउंड दिख गया, ठीक है। ऐड न्यू में यहाँ सर्च करो और यहाँ हम सर्च करते हैं कॉन्टैक्ट। कॉन्टैक्ट को हमने सर्च करें तो देखिए कॉन्टैक्ट इन्फो बजट यहाँ पे ऑलरेडी है। डीएक्टिवेट कर सकते हो उसको, या एक्टिव करना है तो एक्टिवेट भी आता है। तो इस प्रकार से प्लगइन हम जो है इंस्टॉल कर सकते हैं और उनको हटा भी सकते हैं। यूज़र के रोल को आप मैनेज कर सकते हो, ऑल यूज़र यहाँ देख सकते हैं, कोई नए यूज़र लाना है उसको आप ऐड कर सकते हो, या फिर आप जो है पुराने यूज़र को हटाना चाहते हैं। टूल में देखिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट की फैसिलिटी भी दी हुई है, साइट हेल्थ की फैसिलिटी दी हुई है, ठीक है। सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन की फैसिलिटी भी यहाँ पे आपको नज़र आती है। फोटो गैलरी आप तैयार कर सकते हैं प्लगइन्स के माध्यम से, और जहाँ भी आपको फोटो गैलरी देना है उसको आप सेट कर सकते हो। तो ये बेसिक चीज़ हो गई, ठीक है। इसके बाद हम क्या देखेंगे यहाँ पे, पोस्ट ऐड कैसे करते हैं। तो पोस्ट ऐड करने के लिए सबसे पहले आपको कैटेगरी होना चाहिए।
कैटेगरी ऐड होना चाहिए, कैटेगरी के बाद आप जो है पोस्ट बना सकते हो। दूसरी चीज़, आप पेज भी ऐड कर सकते हो। पेज ऐड करने के साथ ही साथ आप मीडिया को भी ऐड कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें हम एक एक करके यहाँ पे देखने वाले हैं। जितना मैंने अभी बताया I hope आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।